प्रिये दोस्तों ओम रेमेडिज में आपका स्वागत है और आज हम जानेंगे काल भैरव के ऐसे चमतकारिक लोकेट के विशे में जिसे आप खुद घर पर तयार करने के साथ-साथ इसे सिद्ध भी कर सकते हैं कल्यूक के समय में बाबा भैरव, हनुमान जी, अतिसीगर परशन होकर अपने भक्त की सभी मनों कामना पून करते हैं बाबा भैरव को सो में और उग्र दोनों रूपों में पूजा जाता है एक तरह बाबा भैरव अपने ओग्र रूप काल भैरव के रूप में दुष्टों का सनहार करते हैं तो दूसरी तरह बटुक भैरव के रूप में भगवान विष्णु के सामान सीतल और शो में दिखाई परतीत होते हैं आज हम आपको इस वीडियो के मातम से बाबा भैरव का तावीज बनाने वे इसे सिद्ध करने की सरल विधी के विषय में जानकारी देने वाले हैं दोस्तों मैं तरुन और आप देख रहे हैं ओम रेमेडिज यदि अभी तक आपने ओम रेमेडिज को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे अभी सब्सक्राइब कर लें ताकि नए नए वीडियो की जानकारी आप सभी तक आसानी से पहुंच सके भैरव के तांतरी के अंतर से निर्मित यह भैरव लाकेट जातक द्वारा गले में धान किये जाने पर हर प्रकार से उसकी रक्षा करता है हर प्रकार से उपरी बाधा, भूत प्रेत, डाकिनी, चुडेल आधी सभी नकारात्मक शक्तियां इस लोकेट को गले में धान करने मातर से दूर होने लगती है शत्रू अपने आप ही परास्थ होने लगते हैं वैं मुकद्मों में जीत हाशिल होती है चुनाव में सफलता, व्यापार में उन्नती या इंट्रिव में सफलता ये सभी कारिये भैरव लाकेट अपने चमतकारिक प्रभाव से सिद्ध होने लगते हैं तो आईए जानते हैं भैरव के इस चमतकारिक लोकेट को आप घर पर कैसे तयार कर सकते हैं किसी सुनार की दुकान से एक चांदी की डिब्बी जिसे गले में आसानी से धान किया जा सके घर पर ले आएं अब इसमें एक काली मेज डाले एक लाल चर्मक और एक सफेद चर्मक डाले अब इसमें कुछ दाने राय के डाले अब दो स्यार की शुई लेकर जिसमें एक शुई को डिब्बी में सिधा करके डाले वह दूसरी की सुई को उल्टा करके डाले। खाव एक छोटे से भोजबत्र पर भेरो का तांत्रिक यंत्र बनाएं कर दिखाए गए अनुसार आप भोजबत्र पर अश्टगणद्र की श्याई से भेरो के तांत्रिक के यंत्र को बना सकते हैं भैरो यंत्र बनाने के पस्चाथ आप इसके पीछे हनमान जी के चरणों का सिंदूर लेकर इसे लगाएं भैरो यंत्र को मोड़कर तावीज में डाल दे और तावीज को किसी फेव की काद्दी से अच्छी तरह से चिपका दे और बंद कर दे अब इसमें काला धागर डालकर अपने गले में धान करें एक बात ध्यान दे इसे गले में धान करने से पहले अगर आप इसे सिद्ध कर लेते हैं तो इसकी शक्ति कई गुना भड़ जाती है तो आए जानते हैं भैरो यंत्र को आप किस प्रकार से सिद्ध कर सकते हैं अपने मंत्र को कच्चे दूज से सनान करें फिर सहज से सनान करें और फिर गंगाजल से सनान करें तावीज को लाल कपड़े पर रखकर दीपक प्रजुलित करें और भैरों के इस मंत्र के 5000 जब करें मंत्र इस प्रकार है ओम स्री भैरवाहे नमे मंत्र जब के पस्चात एक छोटा सा को हवन कर उसमें अधिक से अधिक आहुतिया ओम स्री भैरवायन में मंत्र की दे और तावीज को हवन की उपर से 21 बार घुमाएं हवन की विभूत्ती से तावीज को तिलक करें वे बाबा भैरों का समन करते हुए इसे गले में धान करें भैरव के इस चमतकारिक तावीज को गले में धान करने से इसके चमतकारिक परिणाम आप सिग्र ही देख सकते हैं तावीज की पवितरता को सदेव बनाए रखे हैं तावीज बनाने की उप्रोक सभी सामगरी आपको पूजा सामगरी वाली सोब से आसानी से प्राप्त हो जाएगी यदि आप इस तावीज को अल्टिमेट ग्यान संस्थान से प्राप्त करना चाहते हैं तो 9671528510 नमबर पर वाट्शेप या काल द्वारा संपर कर सकते हैं तो दोस्तों आपको ये जानकरी कैसे लगी हमें कोमेंट्स करें और सब्सक्राइब करें फिर मिलेंगे एक नहीं जानकरी के साथ तब तक के लिए धन्यवाद